अंग्रेजों के विरुद्ध गांधी जी के नेतृत्व में वैसे तो कई आंदोलन हमारे देश में किए गए थे, लेकिन सबसे अहम आंदोलन Champaran Satyagrah को माना जाता है, जो कि किसानों से जुड़ा हुआ था। आखिर क्यों किया गया था ये चंपारण आंदोलन, इसके बारे में आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी देंगे, तो बने रहिए हमारे वीडियो के साथ अंत तक। चंपारण बिहार राज्य का एक जिला और इस जिले के किसानों की मदद करने के लिए इस आंदोलन को शुरू किया गया था, जिसके चलते इस आंदोलन का नाम Champaran Satyagrah रख दिया गया। इस जिले के किसानों से जबरदस्ती नील की खेती करवाई जा रही थी, जिसके कारण किसान किसी भी खाने की चीज़ की खेती नहीं कर पा रहे थे। जिस वक्त बिहार के इस जिले में ये सब हो रहा था, उसी वक्त हमारे देश को आज़ाद करवाने की लड़ाई भी शुरू हो गई थी। चंपारण के साहूकार Raj Kumar Shukla और संत राउत ने गांधी जी से लखनऊ में जाकर मुलाकात की थी और गांधी जी को चंपारण के किसानों पर हो रहे अत्याचारों के बारे में जानकारी भी दी, लेकिन गांधी जी के पास बिहार आने के लिए समय नहीं था और उन्होंने Raj Kumar Shukla के साथ बिहार आने से मना कर दिया। लेकिन Raj Kumar Shukla अपने जिद पर अड़े रहे और उन्होंने गांधी जी को बिहार आने के लिए मना लिया। चंपारण के किसानों पर हो रहे अत्याचारों की जानकारी मिलने के बाद गांधी जी चंपारण पहुंचे। यहां पहुंचकर इन्होंने यहां के किसानों से मुलाकात की और इस जिले के कई गांवों का दौरा भी किया। दौरे के दौरान गांधी जी ने पाया कि यहाँ के गांव के लोग अशिक्षित हैं, जिसके कारण यहाँ के जमींदारों द्वारा इनका शोषण किया जा रहा है। यहाँ के लोगों को अशिक्षित होने का मुख्य कारण है यहाँ पर स्कूल का ना होना। इसलिए गांधी जी ने सबसे पहले यहाँ पर एक स्कूल बनवाया। ये स्कूल बरहरवा लखन सेन गांव में बनवाया गया था। स्कूल निर्माण होने के साथ साथ गांधी जी ने लोगों के अंदर आत्मविश्वास पैदा करने का भी काम किया और साथ ही साफ सफाई का महत्व भी बताया। इस दौरान ब्रिटिश सरकार को गांधी जी का ताकत का अनुभव हो चुका था। ब्रिटिश सरकार ने किसानों की शिकायतों की जांच के लिए एक समिति का गठन किया और इस समिति का हिस्सा गांधी जी को भी बनाया गया। इस समिति के गठन के कुछ महीनों के भीतर चंपारण कृषि विधेयक पारित किया गया। इस विधेयक की मदद से किसानों को काफ़ी राहत दी गई और जमींदारों की मनमानी पर लगाम लगाई गई। किसानों के लिए अधिक मुआवजा देने और खेती पर नियंत्रण देने का जिक्र भी इस विधेयक में किया गया और इस तरह गांधी जी ने यहाँ के किसानों की मदद की।
ये सत्याग्रह भारत में गांधी जी का पहला डिसओबीडियंस मूवमेंट था। इस मूवमेंट के साथ ही अंग्रेजों को गांधी जी के ताकत के बारे में पता चला। इसी आंदोलन के दौरान पहली बार संत राउत ने गांधी जी को बापू के नाम से पुकारा था, जिसके बाद से गांधी जी को बापू कहा जाने लगा।